Microsoft Office 365 learning series में पहले हमने बात की यूनिक की, फिर हमने बात की सॉर्ट की, और आज बात कर रहा हूं आप लोगों के सामने सॉर्ट बाय। लेकिन ये सारे फंक्शंस का अभी हम लोग कॉन्सेप्चुअल पार्ट डिस्कस कर रहे हैं, जिसमें मैं चाहे वो यूनिक की बात हो, सॉर्ट की बात हो, या आज सॉर्ट बाय का कॉन्सेप्ट समझाऊंगा कि उसका यूज कैसे करते हैं। लेकिन किसी और फंक्शन के एसोसिएशन के साथ जब इन फंक्शन का यूज होगा तो इनके पावर का अंदाजा लगेगा आपको। तो अभी पहले कॉन्सेप्ट की बात, फिर एक दो चार वीडियो के बाद इन फंक्शन के एसोसिएशन पावर की बात। तो sort function सीखने के बाद अब आपको सिखाना बनता है सॉर्ट बाय। तो सीधे सॉर्ट by function का एग्जाम्पल करा देने से बेटर क्या रहेगा, उसके पहले कॉन्सेप्ट को समझना। एग्जाम्पल तो खुद ब खुद, इंप्लीमेंटेशन का क्या है। अगर मेरा कॉन्सेप्ट क्लियर है तो इंप्लीमेंटेशन के लिए आपको मेरे सहारे की जरूरत नहीं है। मेरा काम है कॉन्सेप्ट क्लियर करना, वही करने की कोशिश कर रहा हूं मैं। यहां पे फंक्शन पास किया मैंने सॉर्ट, ऑलरेडी मैं बता चुका हूं, जिसमें क्या था, सॉर्ट अ रेंज और एरे। सॉर्ट का काम क्या होता था, किसी भी रेंज को या एरे को उठा के वो सॉर्ट कर देता था। जैसे कि अगर मैं सॉर्ट सीधा पास करूं और ये रेंज पास कर दूं तो ये उठा के क्या कर देगा, सॉर्ट कर देगा। ये काम था सॉर्ट का। अब बात sort by function की। अगर मैं sort by function की बात करूं तो काम इसका भी वही है, it sorts a range और एरे, बट कहानी थोड़ा सा आगे, but based on the values in a corresponding range और एरे। मतलब अगर मैं इस डेटा सेट की बात करूं जिसमें प्रोडक्ट भी है और प्राइस भी रखा हुआ है, मैं चाहता हूं इसे सॉर्ट करना इस प्राइस की वैल्यू के बेस पे, सॉर्ट बाय इसके बेस पे चाहता हूं मैं इस प्रोडक्ट को सॉर्ट करना, मतलब प्राइस के बेस पे मैं प्रोडक्ट को सॉर्ट करना चाहता हूं उसकी कॉरेस्पॉन्डिंग वैल्यू के बेस पे। तो sort by function की अगर बात करूं तो सबसे पहले आपसे मांगेगा ये एरे। ये रहा आपका एरे जिसे हमें सॉर्ट करना है, ठीक, कॉमा बाय किसके बेस पे, उसकी जो कॉरेस्पॉन्डिंग वैल्यू है उसके बेस पे सॉर्ट करना है, तो वो जाएगा बाय एरे में पास होगा। ये आ गया आपके पास दूसरा एलिमेंट बाय एरे वन, ठीक है, बाय एरे टू भी हो सकता है अगर मेरे पास मल्टीपल कॉलम्स हों तो, उसकी बात भी करूंगा। पहले बाय एरे वन में मैं पास करूंगा ये प्राइस, ठीक है, ये कहलाएगा आपका बाय एरे वन, ये कॉरेस्पॉन्डिंग वैल्यू है इस प्रोडक्ट की। तो ये इस प्रोडक्ट के प्राइस के बेस पे इस प्रोडक्ट को उठा के क्या कर देगा, सॉर्ट कर देगा। कॉमा ऑर्डर पास कर देते हैं, मैं ले रहा हूं डिसेंडिंग ऑर्डर माइनस वन, तो ये डिसेंडिंग ऑर्डर में वैल्यू को रखेगा। और अभी बाय एरे टू मेरे पास है नहीं तो मैं यहीं ब्रैकेट बंद कर दे रहा हूं, ठीक है। आपने पास किया सॉर्ट बाय, ये ले लिया रेंज प्रोडक्ट का, कॉमा बाय एरे में आपने पास कर दिया ये, एंटर प्रेस। और जरा देखिए तो किस तरीके से सॉर्ट किया इसने, वीवो वीवो को सबसे ऊपर लेकर आया, क्यों? क्योंकि इसमें जो सबसे हाईएस्ट अमाउंट है उसको देखिए तो जरा 27090 डिसेंडिंग ऑर्डर में। उसके बाद किसका नंबर आएगा? वीवो के बाद आ जाएगा इसमें ओप्पो 25746, फिर लावा आना चाहिए 25098। इसी सीक्वेंस में उसने डिसेंडिंग ऑर्डर में पैनासोनिक सबसे नीचे यहां देखिए 15063 कर दिया ना। इस प्राइस के बेस पे इसे उठा के सॉर्ट। उसी तरीके से यहां पे देखिए मल्टीपल कॉलम है आपके पास डेटा, और हमें सॉर्ट कैसे करना है, तो sorted first by status A to Z and then by value descending, मतलब value means price, then by price in descending order. तो यहां पे पास करेंगे इक्वल टू सॉर्ट बाय, और यहां पे एरे में ऐसे ना लेके इस बार मैं कंप्लीट एरे ले रहा हूं। ठीक, एरे ले लिया आपने, मल्टीपल कॉलम सॉर्ट करना है बाय एरे वन। तो बाय एरे वन में मेरे पास कौन है, किसके बेस पे जो कॉरेस्पॉन्डिंग अमाउंट है वो कौन सा है, तो पहले बाय एरे वन, ये क्या कह रहा है, sort by status from A to Z, ये रहा status comma A to Z मतलब असेंडिंग ऑर्डर, कॉमा फिर कह रहा है बाय एरे टू, तो बाय एरे टू में देन बाय वैल्यू मतलब देन बाय प्राइस, तो देन बाय प्राइस कौन सा है, बाय एरे टू, ये कॉमा उसको कौन सा ऑर्डर, तो डिसेंडिंग ऑर्डर माइनस वन, ब्रैकेट बंद और एंटर प्रेस। तो ये था problem, sort by status A to Z and then by value means price descending. और वैसे ही आपने आउटपुट निकाला, पहले आपने एरे लिया, एरे में कंप्लीट ले लिया ए टू से सी टेन, उसके बाद एरे वन ये असेंडिंग, एरे टू ये डिसेंडिंग। बड़ा आसान है। अब आप लोगों को अगर सॉर्टिंग का कॉन्सेप्ट मैंने सिखाया हो तो सॉर्टिंग में आप लोगों को याद है मैंने ए टू जेड सिखाया था, मैंने जेड टू ए सिखाया था, मतलब असेंडिंग ऑर्डर और डिसेंडिंग ऑर्डर। उसके अलावा मैंने एक सॉर्ट और सिखाया था, मतलब मैंने उस टाइम सिखाया था कि अगर मेरे पास मेरी अपनी कस्टम रिक्वायरमेंट हो तो कस्टम लिस्ट के बेस पे सॉर्टिंग, मतलब ये मेरे पास एक कस्टम लिस्ट बना हुआ है, मैं ना तो असेंडिंग ऑर्डर में चाहता हूं ना डिसेंडिंग ऑर्डर में चाहता हूं, मैं जो सॉर्ट चाहता हूं वो अपने ऑर्डर में चाहता हूं। ये रहा मेरा अपना order, sort by coming soon सबसे ऊपर में सॉर्ट हो जाना चाहिए, सबसे पहले आना चाहिए कमिंग सून वाले जितने भी हैं, उसके बाद जो लॉन्च हो चुके हैं और उसके बाद जो ऑन होल्ड हैं, ये मेरे हिसाब से सॉर्ट। और ये कॉन्सेप्ट मैं आप लोगों को ऑलरेडी सॉर्टिंग के कॉन्सेप्ट में पढ़ा चुका हूं, लेकिन यहां फंक्शन की बात आती है तो रन टाइम पे चेंजेस भी करना बहुत इजी है और इस फंक्शन को भी सीख लेना बनता है। यहां पे यूज कर रहा हूं मैं सॉर्ट बाय कस्टम लिस्ट, तो यहां पे पास कर रहा हूं सॉर्ट बाय, ठीक है। और सबसे पहले बात एरे, तो एरे में तो ये पास करूंगा कंप्लीट एरे, कॉमा, अब वो कह रहा है बाय एरे वन, तो जहां पे बाय एरे वन की बात कर रहा है वहां पे तो मुझे उसकी कॉरेस्पॉन्डिंग वैल्यू उसके बेस पे सॉर्ट करना है जो मैंने यहां पे लिखा हुआ है। तो ये जो वैल्यू है सॉर्ट बाय, अगर इसमें ये मैच, ओहो यहां फंक्शन लगेगा मैच, अगर मैच हुआ तो सॉर्ट, नहीं हुआ तो नहीं सॉर्ट, तो यहां पास करेंगे मैच। मैच को चाहिए लुकअप वैल्यू, तो लुकअप वैल्यू मैच को पूरा एरे पास करेंगे। ये, ये जो डेटा है ये इस लुकअप एरे में लुकअप कराना है। मैच को दिया आपने लुकअप वैल्यू ये और कॉमा लुकअप एरे ये, ब्रैकेट बंद जीरो लगा के कॉमा ऑर्डर, तो ऑर्डर में पास कर देते हैं असेंडिंग। चलिए कॉमा, अब बाय एरे टू, तो बाय एरे टू में ले लेते हैं यही ये वाला price, comma one ascending again, enter press करके देखिए तो और आपके सामने कुछ दिख रहा होगा। ये देखिए कमिंग सून वाले एक साथ, लॉन्च्ड वाले अगेन एक साथ और ऑन होल्ड वाले अगेन एक साथ। ये हुआ हमारा Custom Sort. आपके हिसाब से सॉर्टिंग है सरकार, देख लीजिए, है बढ़िया चीज। तो ये था मेरा Custom Sort. अब एक एग्जांपल और, इस छोटे से डेटा में मुझे सॉर्ट तो करना है, but sort based on length of this string. ये जो सॉर्ट करना है वो स्ट्रिंग लेंथ के बेस पे, ठीक है। तो यहां पे पास करूंगा मैं इक्वल टू और यहां पे पास कर दूंगा मैं सॉर्ट बाय एरे में ले लिया ये, comma length of string pass कर दिया एज एरे बना के, ब्रैकेट बंद कॉमा वन ब्रैकेट बंद एंटर। ये रहा आपके सामने सॉर्ट बाय लेंथ है ये, साथ के साथ सॉर्ट बाय यहां पे लिया आपने array comma by array one में आपने पास किया लेंथ ऑफ स्ट्रिंग ब्रैकेट बंद माइनस इस बार ले लेता हूं वन, और खुद आपको फर्क देखना है, कुछ आपको फर्क लग रहा है। ये असेंडिंग ऑर्डर में बाय लेंथ किया है और ये डिसेंडिंग ऑर्डर में बाय लेंथ, मतलब सबसे कम कैरेक्टर है ना सॉर्ट में, एस ओ आर टी चार, सॉर्ट बाय में छह है, इसमें सात है, इसमें आठ है, इस तरीके से। उसी तरीके से जब आपने डिसेंडिंग ऑर्डर पास किया तो यहां आठ होगा, यहां सात होगा, छह कैरेक्टर होगा, चार कैरेक्टर, इस तरीके से। तो ये हो गया असेंडिंग, ये हो गया आपका descending order sort by length. तो उम्मीद करता हूं ये सॉर्ट और सॉर्ट बाय इस दोनों फर्क है ना, बहुत ज्यादा फर्क है। सॉर्ट तो सीधे एरे को उठा के सॉर्ट, या तो असेंडिंग या डिसेंडिंग। यहां सॉर्ट बाय में आपने क्या क्या सीखा, किसी दूसरे कॉरेस्पॉन्डिंग वैल्यू के बेस पे इसे सॉर्ट, साथ के साथ सिंगल भी और मल्टीपल कॉलम सॉर्ट। उसके अलावा देखा जो वहां हमने सॉर्टिंग के कॉन्सेप्ट सीखा था Custom सॉर्टिंग, यहां भी आपने सीखा Custom sorting. ठीक है, इन फंक्शन के कॉन्सेप्ट को अभी हम सीख रहे हैं। इन फंक्शन के एसोसिएशन बेस्ड एग्जाम्पल भी आप लोगों को एक या दो वीडियो के बाद देखने को मिलना स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन अब पहले नेक्स्ट वीडियो में office 365 के पहले बात करेंगे फिल्टर फंक्शन की। तो उम्मीद करता हूं जो भी कैंडिडेट हमारे हैं, चाहे वो ऑफिस 2007 यूज कर रहे हो, 10, 13, 16, 19 यूज कर रहे होंगे, या अब office 365 पे स्विच करने की या तो प्लानिंग कर रहे होंगे या कर चुके होंगे। बस आप लोगों से सिर्फ एक बात की गुजारिश है कि कोई भी वर्जन आप सीखिए, कोई भी लेटेस्ट फंक्शन आता है और अगर आपके बेसिक कॉन्सेप्ट सही हैं तो कोई भी फंक्शन सीखना आपके लिए बहुत ही आसान काम है। ठीक है, वो इन फंक्शन की ब्यूटी को देख के आपको अंदाजा भी लग रहा होगा। इसी उम्मीद के साथ कि आप लोग जो बेसिक कॉन्सेप्ट फंडामेंटल स्ट्रांग करने के साथ साथ जैसे जैसे आप लोग कोर्स में आगे बढ़ रहे हैं, वो पुरानी चीजों को भूलते भी नहीं जा रहे हैं। अगर वो भूल गए तो ये किसी काम का नहीं। इसी उम्मीद के साथ अब आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरीके के कुछ ना कुछ वैल्यू एडेड कंटेंट के साथ, सिर्फ और सिर्फ आप सभी लोगों के बेहतर कल के लिए। Thank you for your love and support to Innozant channel. Thank you दिल से।